हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में भी हम हाइड्रोस्टाटिक फोर्स का एक नुमरिकल करेंगे तो नुमरिकल हम अपने वो दिया है यह हाइड्रो लिक प्रेशर हैस ए रेम आफ 20 सेंटिमेटर मतलब कैपितल डिया 20 सेंटिमेटर एकोल स्टू 20 इंटू 10 रिस्टू मैनस तू मीटर एंड प्लेंजर मतलब स्मॉल डी 3 सेंटिमेटर दिया है 3 इंटू 10 रिस्टू मैनस तू मीटर सब को कर लेंगे अपन इस यूश्ट फॉर लिफ्टिंग वेट वेट दिया अपने वो 30 नूटन वेट दिया 30 नूटन फाइंड फोर्स रिक्वाइड एफ अपने को फ अरिया तो पी अपने गपने को निकालना है है अ यह सो सुनु पी निकालने के लिए अपन पी कैसे निख लेंगे है पहले तो P equals to F upon A plunger का फॉर्मूला है लेकिन F आपने को निकालना है F आपने को मालूम नहीं तो फिर हम हमें पहले P निकालना पड़ेगा उसके लिए तो P कैसे निकलेगा अपना W upon A वेट दिये अपने को 30 into 10 raise to 3 newton और area आपने को दिया है 0.0314 क्योंकि आपन प्लंजर का निकाल रहा है तो फिर जब आपन इसको calculate करेंगे तो आपने पस answer आजाएगा 955 into 10 raise to 3 P की value आजाएगे और इसको हम pressure at plunger की formula में रखेंगे P equals to F by A P की value आपन इधर रखेंगे area की value आपन इधर रखेंगे और जब यहाप पर x रखके हमपन solve for x करेंगे तो आपने F की value आएगी 675.2 newton अगर आप पो यह doubt आ रहे हैं कि यहाप पर आपने small a q लिया है और यहाप पर capital a q लिया है तो यहाप पर आपन देख सकते हैं जो आपन इसलिए अपन इधर एरिया जो प्रेशर आप प्लेंजर का लेते हैं तब आपन प्लेंजर का एरिया लेंगे इसलिए यहाप पर आपने small a लिया तो कि आपन यहाप पर pressure at plunger का calculate कर रहे है तो इसलिए आपन फॉर्मुले में यहाप पर small a लिखके चल सकते है क्योंकि आपन प्लेंजर के लिए calculate करते हैं प्लेंजर का आपन small a से denote करते हैं अगले वीडियो में हम एक और सम सॉल्व करेंगे स्क्यों करें